दोस्तो अकसर पॉदुलारिटी एक कीमत के साथ आती है स्पेशली हमारे बॉलिवुड सिलेबिटीज के केस में तो यही होता है यहां इन्हें शोहरत की कीमत स्कांडल्स और कॉंट्रोवर्सी के बदले देनी पड़ती है दोस्तो आप सभी का स्वागत है वॉट्सप बॉलिवुड में आज हम जिस स्कांडलर स्टोरी की बात करेंगे वो आपको शायद मालूम नहीं होगी एक ऐसी कॉंट्रोवर्सी जिसमें एक पुराने बॉलिवुड कपल ने एक दूसरे के साथ आधी रात को एक सीक्रिट तरीके से शादी की थी आगर किसने और क्यों इस तरह शादी की? शबाना आजमी और जावेद अख्तर बॉलिवुड के वर अधी मोस सेलिब्रेटिट कपल माने जाते हैं वो रात थी दिसमबर 9 1984 एक एतिहासिक दिन लेकिन पूरी दुनिया जहां सो रही थी किसी को मालूम नहीं था कि जावेद अख्तर और शबाना आजमी की शादी जानकी कुटीर में शबाना के पेरेंटल होम में हो रही थी यहां आधी रात को एक मौलवी को बुलाया गया जिन्होंने ये खसम खाई कि वो ये बात किसी से शेर नहीं करेंगे आधी रात को ये निकाव पड़ा गया और शबाना और जावेद हमेशा के लिए दूसरे के हो गया अब हम आपको इस सीक्रिसी और मिड्नाइट कॉंट्रोवर्सी की वज़ा बताते हैं दरसल जावेद अक्तर की पहली बेगम हनी रानी को ये बात मालूम नहीं थी और उन्हीं से ये सच्चाई चुपानी के लिए ये सारा कारनामा किया गया था क्योंकि उस वक्त जावेद और हनी के रिष्टे खराब चल रहे थे और इनका डिवॉस ओफीशली 1985 में हुआ था बेचारी हनी रानी कोई चारा नहीं बचने के कारण इन्हें सच्चाई को एकसेप्ट करना पड़ा लेकिन यहां ताज्यूप की बात ये है कि 1972 में जब हनी जावेद अख्तर से शादी करने वाली थी तब उनकी मा ने उन्हें एक च्छेताबनी दी थी तुम अपनी मर्जी चला कर उससे शादी कर लो एक दन आएगा जब तुम इसका सबक सीखोगी और दुबारा घर लोट के आओगी और आखिरकार ऐसा ही हुआ हनी की मा ने जो भविश्यवानी की थी वो आखिरकार सच हुई तो आपको इस कॉंच्रोवर्सी पर क्या कहना है कमेंट कीजे और ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल